नमस्कार, लाभ हानि का आज का ये पहला सवाल पिछले क्लास के लास्ट सवाल से ही रिलेटेड है। आइए सवाल देखें। सवाल है 20 रुपए में 6 के हिसाब से कुछ वस्तु खरीदी और 26 रुपए में 8 के हिसाब से दुगुनी वस्तु खरीदी गई। मतलब दो टाइप का वस्तु खरीदा जा रहा है। एक टाइप का वस्तु है 20 रुपए में 6 के हिसाब से और दूसरे टाइप का वस्तु 26 रुपए में 8 के हिसाब से। लेकिन यहाँ क्या है, दुगुनी, यानी दूसरा टाइप जो खरीदेंगे वो दुगना पीस खरीदेंगे, बराबर नहीं। पिछले क्वेश्चन में क्या पढ़े थे आप? हाँ बराबर। और यहाँ क्या करना है, दुगना। और क्वेश्चन कहता है दोनों को मिलाकर 118 रुपया में 24 के हिसाब से बेच दिया, लाभ या हानि प्रतिशत बताएं। प्रश्न हम लोग समझ गए हैं और प्रश्न समझना ही बड़ी बात है। प्रश्न अगर हम लोग समझते हैं तो सॉल्यूशन बहुत आसान हो जाता है। क्वेश्चन है 20 रुपए में 6 वस्तु, फिर 26 रुपए में 8 वस्तु और फिर 118 रुपए में क्या 24 वस्तु। ये बेचने का दर है और ये पहला और दूसरा वस्तु जो है ये खरीदने का दर है। ये क्या है, ये है वस्तु और ये है रुपया। आपको ये बोला गया था कि ये दूसरा वस्तु जो है वो पहले के अपेक्षा दुगुना खरीदना है, है ना। आइए दुगुना खरीदते हैं। तो हम क्या करते हैं, इसको 24 और इसको 12 खरीद लेते हैं, दुगुना हो जाएगा। या इसको 6 है तो इसको भी 12 खरीद सकते हैं। गुना भाग आसान करने के लिए दशमलव में ना आए, हम क्या करते हैं, इसको 24 खरीद लेते हैं, इसको 12 खरीद लेते हैं। इसको 24 खरीदेंगे तो कितना से गुना करेंगे, 3 से। तो क्या रुपया 3 गुना नहीं लगेगा? 3 गुना वस्तु खरीदिएगा, रुपया उतना ही नहीं, 3 गुना लगेगा। और इसको 12 बनाने के लिए 2 से गुना करना होगा और इसको 2 से गुना करना होगा, तो 2 से गुना इसको भी गुना करना होगा, क्योंकि दुगना वस्तु खरीदिएगा तो दुगना पैसा भी लगेगा आपको। अब आप देखिए क्या हुआ आपके सामने, 40 रुपया आपको यहाँ लगा और यहाँ कितना लगा, 78 रुपया। ये कुल क्रय मूल्य है आपका, कुल क्रय मूल्य इतना और यहाँ वस्तु कितना 12 और यहाँ वस्तु कितना 24। तो दुगना तो हम खरीद लिए ना, जो कंडीशन बोला खरीदते समय वो कंडीशन फुलफिल हुआ ना। अब बेचते समय का बात करते हैं, अब बेचना है तो आप देखिएगा आपके पास कुल मिलाकर वस्तु कितना 36। और बेचते समय क्या हो रहा है, क्वेश्चन कहता है बेचना है 118 रुपया में क्या 24, और आप खरीदे थे क्या 36। कुल मिलाकर, अलग अलग अब नहीं देख रहे हैं, अब कुल मिलाकर देख रहे हैं क्योंकि खरीद कर हम दोनों को मिला दिए। कितना पीस खरीदे 36, और रुपया कितना लगा, तो आप रुपया को जोड़िएगा तो यहाँ दिखता है यहाँ भी 118 का मतलब अगर गौर से देखा जाए तो क्या हुआ है, 118 रुपया लगाकर आपने खरीदा क्या 36 वस्तु, इसको जोड़िएगा 36 आएगा ना। फिर बेचना है 24 वस्तु, कितने में 118 में, तो 118 में 36 वस्तु खरीदते हैं। देखिए आप अब क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन ये है कि अब 36 मार्कर खरीदने के लिए हम 118 रुपया लगाए हैं और 24 मार्कर बेचकर 118 रुपया आ जाएगा। तो 118 रुपया गया और 118 रुपया आया, तो रुपया पैसा के मामले में बात बराबर ना। तो लाभ क्या हुआ, खरीदते समय आप 36 वस्तु खरीदे थे और बेचते समय 24 वस्तु, 12 वस्तु का लाभ हुआ ना। यही तो अभी सीखते आ रहे हैं, इसी टाइप का तो हम लोग क्वेश्चन उठाए हैं अभी, कितना वस्तु बेचकर कितने वस्तु का। तो यहाँ 36 वस्तु खरीदे थे, 24 वस्तु बेचे, तो 12 वस्तु का लाभ हुआ। अब आप लिखिए 24 वस्तु बेचकर 12 वस्तु का लाभ और 100 वस्तु बेचकर कितने वस्तु का लाभ, गुना 100, 50%। और यहाँ भी जो आप इतना पेन लगाए ना, इसका कोई आवश्यकता नहीं था। 24 वस्तु बेचकर 12 का लाभ हो रहा है, 24 में 12 तो 50% ऐसे नहीं बोलेंगे क्या? 50 में 25 तो क्या वो 50% नहीं हुआ क्या? 60 में 30 तो वो 50% नहीं हुआ क्या? 4 में 2 तो वो 50% नहीं हुआ क्या? तो यहाँ पेन लगाने का क्या आवश्यकता था? कुछ नहीं। तो यहाँ से ही पता चल गया हमको कि 118 रुपया लगाकर हम 36 वस्तु लाए थे और 118 रुपया में 24 वस्तु ही बेचे तो 12 वस्तु का लाभ हुआ। तो 24 में 12 यानी 50%, और कुछ नहीं करना था। आइए अगले सवाल में, अगला सवाल फिर देखिए आप, जहां तक आप आए वहां से थोड़ा सा और आगे सवाल चला गया, और ऐसे ही पढ़ेंगे ताकि समझना आसान हो। सवाल का क्रम अगर अच्छा हो तो गणित बहुत आसान हो जाएगा। अब एक सवाल यहाँ से पढ़े, फिर उसी टाइप का दूसरा सवाल 2 दिन बाद कहीं मिले तो शायद वहाँ दिक्कत हो हमको, यहाँ दिक्कत नहीं होगा। सवाल देख लीजिए, सवाल आप देखिए, सवाल क्या है, 20 रुपए में 6 के हिसाब से कुछ वस्तु खरीदी और 40 रुपए में 40 रुपए में 15 के हिसाब से उतनी ही वस्तु खरीदी गई। मतलब दो तरह का वस्तु खरीदा जा रहा है। एक का दर क्या है 20 रुपया में 6, दूसरे का दर क्या है 40 रुपया में 15। अब क्वेश्चन कहता है दोनों को मिलाकर 7 रुपये में 2 के हिसाब से बेच दिया गया, इस प्रकार उसे 200 रुपये का लाभ हुआ। नया बात क्या था, ये 200 रुपया। पिछले सवाल में आप क्या पढ़े, पिछले सवाल में पढ़े कितना प्रतिशत लाभ हुआ, कितना प्रतिशत हानि हुआ, लेकिन यहाँ क्या है, लाभ, वो भी रुपया के रूप में, वस्तु नहीं रुपया। 200 रुपया का लाभ कमाना है। आइए चलते हैं, जब तक 200 रुपया आ नहीं जाएगा तब तक हम लोग हार नहीं मानेंगे। देखिए इस सवाल को हम लोग पहले सवाल के तरह चलना बनाना शुरू करते हैं, उसी तरह चलते हैं जैसे पिछले सवाल में चले थे। 20 रुपए में 6 और दूसरा वस्तु 40 रुपए में 15, ये खरीदने का दर है। लेकिन अब बेचने का जो दर है उसको छोड़ देते हैं, पहले इसी को बराबर कर लेते हैं, क्योंकि क्वेश्चन कहता है यहाँ से 6 वस्तु और यहाँ से 15 वस्तु, ये नहीं चलेगा। क्यों नहीं चलेगा? क्योंकि क्वेश्चन का आदेश है बराबर उतने ही। आइए सवाल को आप देखिए, वहाँ लिखा हुआ है उतनी ही। इस उतने ही उतनी ही वर्ड को अगर हम छोड़ देंगे तो क्वेश्चन गलत हो जाएगा, फिर कभी सही नहीं होगा। तो 6 और 15 ये दोनों को बराबर करने का एक तरीका, दोनों का एलसीएम 30 है, 30 बना लीजिए दोनों को, या 6 को 2.5 से गुना करते हैं तो 15 हो जा रहा है, तो एक ही जगह गुना करने से काम चल जाएगा। 6 को 2.5 से गुना करेंगे तो कितना होगा 15, तो आपका रुपया भी 2.5 गुना होगा। तो आप देख रहे हैं यहाँ 15 वस्तु आपका हो गया और यहाँ 15 वस्तु है ही। यहाँ 15 वस्तु के लिए क्या 40 और यहाँ 15 वस्तु के लिए क्या 50। तो कुल मिलाकर आपका क्रय मूल्य कितना हो गया 50 और 40, आपका कुल क्रय मूल्य देखिएगा तो आपका 90 और वस्तु कितना 30, 50 40 90, कुल रुपया कितना गया आपके पॉकेट से 90, और आपके पॉकेट में वस्तु कितना आया तो 15 और 15 30, यानी 30 वस्तु का क्रय मूल्य कितना 90, एक वस्तु का क्रय मूल्य कितना 3। एक वस्तु का क्रय मूल्य तो आप क्या लिखिएगा 90/30 यानी क्या 3 रुपया। आप 3 रुपया में खरीद रहे हैं और एक वस्तु का विक्रय मूल्य ये कितना, तो 7/2 यानी 3.5। तो आप देख रहे हैं क्या कि 3 रुपया आपका क्रय मूल्य है और 3.5 रुपया आपका विक्रय मूल्य है। तो एक वस्तु अगर आप खरीदते बेचते तो क्या होता? एक वस्तु खरीदते बेचते तो लाभ कितने का होता? 50 पैसे का। क्रय मूल्य 3 रुपया है, विक्रय मूल्य 3.5 रुपया है, 50 पैसा हुआ ना। तो 50 पैसा लाभ कमाने के लिए आपने क्या किया? एक वस्तु खरीदा, एक वस्तु बेचा। तो 50 पैसा लाभ कमाने के लिए एक वस्तु का ट्रांजैक्शन करना होगा और 200 रुपया का लाभ कमाने के लिए कितने वस्तु का ट्रांजैक्शन करना होगा? या 200 रुपया में आने से पहले 1 रुपया आ जाइए। 50 पैसा लाभ कमाने के लिए इतना, तो 100 पैसा लाभ कमाने के लिए कितना? तो आंसर होगा 2 रुपया, यानी 100 पैसा यानी 1 रुपया। तो 1 रुपया लाभ कमाने के लिए दो वस्तु बेचना होगा, तो 200 रुपया लाभ कमाने के लिए 2 गुना 200, आपका आंसर होगा 400। 400 वस्तु का आप खरीद बिक्री करेंगे तो आपका कंडीशन फुलफिल हो जाएगा, 200 रुपये का कमाई होगा। इस सवाल को आप जो दूसरा विकल्प आपके पास है उससे भी देख लीजिए। इस सवाल को आप ऐसे भी बना सकते थे, बिना एक वस्तु में गए आप इसको ऐसे बनाइए। आप खरीद रहे हैं क्या, 20 रुपए में 6, फिर खरीद रहे हैं 40 रुपए में 15। तो आप क्या कीजिए, इन दोनों का एलसीएम 30 होता है ना, 30 बना लीजिए। इसको 5 से गुना कीजिए तो इसको भी 5 से गुना करना होगा, इसको 2 से गुना कीजिएगा तो इसको भी 2 से गुना करना होगा। तो आप अभी तक कुल मिलाकर कितना वस्तु खरीदे हैं? 60। 30 यहाँ, 30 यहाँ, तो कुल मिलाकर कितना वस्तु? 60। और आपके पास अब देखिएगा तो पूंजी क्या आप लगाए हैं अपने पॉकेट से, तो 100 रुपया और 40 रुपया, 40 दूना 80 रुपया, यानी कुल मिलाकर 180 रुपया आप लगाए हैं। और 180 रुपया लगाकर आप क्या पाए हैं? 60 वस्तु। अब बेचिए, बेचने का दर क्या है? 7 रुपये में 2। अब इसको 30 से गुना कर देते हैं। 30 से गुना क्यों कर देते हैं? क्योंकि हमारे पास 60 वस्तु है, 2 वस्तु बेच रहे हैं ना, इसको 30 से गुना करेंगे तो ये 60 वस्तु हो जाएगा, तो इसको भी तो 30 से गुना करना होगा। तो आप देखिए क्या, 60 वस्तु बेचकर आपको कितना मिलेगा? 30 गुना 7 यानी 210। आप देखिए अभी तक आप क्या लगा रहे थे? 180। आपका पूंजी क्या था? 180। आपका विक्रय मूल्य क्या हुआ? 210, यानी लाभ हुआ क्या, कितना? 30 रुपया। और 30 रुपया का लाभ हुआ कब? 60 वस्तु बेचकर। तो 200 रुपया का लाभ कब होगा? 400 वस्तु बेचकर। यही आपका आंसर है। 60 बटे 30 गुना 200, 400। आइए अगले सवाल में आते हैं। अगला सवाल सवाल है, मैंने कुछ संतरे 1 रुपये में 4 के भाव से खरीदा। अब सवाल तो वही है, लेकिन देखिए फिर नया कंडीशन। क्या नया कंडीशन? खरीदा और उसका पांचवा भाग अपने पास रख लिया। जितना भी वस्तु हम खरीद के लाते हैं उसका पांचवा भाग अपने पास रख लेते हैं। अब 1/5 भाग हम खा जाते हैं या सड़ जाता है, जो भी हो जाता है। उसके बाद आगे क्या है, शेष को 1 रुपये में 3 के भाव से बेचा। जो बचा 1/5 भाग रख लेने के बाद जो बचा उसको क्या किया, 1 रुपये में 3 के भाव से बेचा और मुझे 5 रुपये का लाभ हुआ। अगर आप गौर से देखिएगा तो आप देखिएगा क्या, इसको लाभ कुछ वस्तु भी हुआ है। 1/5 भाग वो अपने घर रख लिया, वो लाभ नहीं था क्या? और उसको लाभ क्या चाहिए, 5 रुपया के रूप में भी लाभ चाहिए, 1/5 भाग रख लेने के बाद भी। सवाल मोटा मोटी हम लोग समझ गए। आइए आते हैं, 1 रुपये में 4 और पांचवा भाग हमको रखना है और 1 रुपये में 3 के हिसाब से बेच रहे हैं, तो 1/4, 1/5 और 1/3 यानी 5 4 3 को देखते हुए हम मान लेते हैं कि 60 वस्तु खरीद रहे हैं। 60 वस्तु खरीदने का आधार क्या ले रहे हैं, 1 रुपये में 4, 1/4। अब हम बेच रहे हैं क्या, पहले उसमें से 1/5 भाग रख रहे हैं, तो कोई ऐसा संतरा संख्या लेंगे संतरे का जो जिसका 1/5 भाग कर पाएँ। जैसे हम 42 संतरा खरीद लेंगे तो उसका 1/5 भाग कर पाएंगे क्या? तो उसी को देखते हुए 1/4, 1/5, 1/3 को देखते हुए हम 60 संतरा खरीदते हैं ताकि सबका पूरा पूरा संख्या आए संतरे का, काट के तो नहीं बेचना है। तो हम क्या करते हैं, 1/4, 1/5, 1/3 को देखते हुए 60 संतरा खरीद लेते हैं। और संतरा खरीदने का दर क्या है, 1 रुपये में 4, और हम लोग खरीद कितना रहे हैं, 60, तो रुपया कितना लगेगा, 15। इस बात में कोई किंतु परंतु क्या नहीं। 1 रुपये में 4 यानी 4 संतरे का कीमत क्या, 1 रुपया, और खरीद रहे हैं कितना, 60, यानी कितना, 15 गुना, तो रुपया भी तो 15 गुना लगेगा। आपका क्रय मूल्य कितना, 15, और आपका वस्तु आपके पास कितना, 60। अब जैसे जैसे क्वेश्चन का आदेश है, हम कुछ नहीं कर रहे हैं और हम कभी कहेंगे भी नहीं, कहेगा कौन, सवाल। सवाल क्या कहता है, देखिए अगला लाइन, खरीदा उसका पांचवा भाग अपने पास रख लिया, यानी जितना भी वस्तु आप खरीदे उसका 1/5 आप खा जाते हैं, अपने पास रख लेते हैं। तो इसका पांचवा भाग और जो बचता है वो भाग आप देखिए, इसका पांचवा भाग 12 होगा क्या, होगा। 60 को 5 से भाग लगाएंगे 12, यानी 12 वस्तु अपने पास रख लिए बचा क्या? 48। इसको आप बेच रहे हैं किस दर से? 1 रुपए में 3 के दर से, यानी 3 संतरे का विक्रय मूल्य कितना? 1 रुपया, तो 48 संतरे का विक्रय मूल्य 16 रुपया। यानी इसको आप कितने में बेचिएगा? 16 रुपया में। साफ साफ दर कह रहा है 3 संतरे का विक्रय मूल्य 1, इसलिए 48 संतरे का विक्रय मूल्य 16 आएगा ना, यहीं से 16 निकाल के हम आपको दे दिए। तो अब आप देखिए, आप पूंजी कितना लगाए थे? 15, आपके पास आया कितना? 16। 1 रुपया कमाए ना, और 1 रुपया कमाने के लिए किए क्या, वही तो सवाल है। क्वेश्चन कहता है हमने कितने संतरे खरीदे थे, तो अभी हमने कितना खरीदा है? अभी हमने 60 खरीदा है, और 60 खरीदा है तो क्या हुआ? 1 रुपये का लाभ। यानी 1 रुपये का लाभ कमाना हो तो कितना संतरा? 60, और 5 रुपया का लाभ कमाना हो तो 60 गुना 5, 60 गुना 5 300, यानी 300 पीस खरीद कर लाएंगे और बेचेंगे तो आपको आपका ये सारा कंडीशन फुलफिल हो जाएगा। आपका आंसर है 300 संतरे। आइए अगले सवाल में आते हैं। आइए अगला सवाल। अब सवाल थोड़ा हम लोग अलग सवाल ले रहे हैं, अभी तक जितना सवाल लिए उससे थोड़ा सा अलग सवाल में आते हैं। और इस तरह के सवाल में हम लोग बहुत कंफ्यूज होते हैं, कभी रुपया, कभी वस्तु, कभी लाभ, कभी हानि। तो आज कोशिश करेंगे कि कंफ्यूजन ना हो कि हमको करना क्या है, कहाँ से पेन उठाना है। ये अगर मेरे दिमाग में आ जाए कि करना क्या है तब कभी कंफ्यूजन नहीं होगा। आइए ज़रा सा देखें, आप परसेंटेज से ही देखते आ रहे हैं कि आपको ये बताया गया है कि कोई भी क्रय मूल्य अपने आप में 100% होगा, कोई भी संख्या अपने आप में 100% होगा, कोई भी संख्या अपने आप में 100% होगा, मतलब कोई भी क्रय मूल्य अपने आप में 100% होगा। 5 रुपया में खरीदे तो 5 रुपया 5 रुपया का 100% होगा ना, 5 लाख में खरीदेंगे तो 5 लाख भी 5 लाख का 100% होगा। तो कोई भी संख्या अपने आप में 100% है, तो हम जो खरीदे हैं वो भी अपने आप में 100% है। और लाभ लेना है हम लोग को 20% का, हम लोग को लाभ कितने का चाहिए? 20% का। तो हम लोग का विक्रय मूल्य कितना हो जाएगा? 120%। ऐसे बनाएंगे। ये क्या है? तो आप कहिएगा विक्रय मूल्य। अगर क्रय मूल्य 100% है, होना ही है, यहाँ अगर का कोई जगह नहीं है, और लाभ 20% है, ये 20 भी हो सकता है, 50 भी हो सकता है। तो यदि लाभ 20% है और क्रय मूल्य 100% है तो विक्रय मूल्य कितना होगा? 120%। ये होना ही है, यहाँ कोई किंतु परंतु नहीं है। ये बदल भी सकता है, 20 भी, 100 भी, 50 भी। तो यहाँ 20% दिया है तो आपका विक्रय मूल्य 120% होगा और एक वस्तु का विक्रय मूल्य कितना दिया है 1/5। तो हमने क्या गलत लिखा, हमने लिखा विक्रय मूल्य बराबर विक्रय मूल्य। क्या अन्याय हो गया? विक्रय मूल्य बराबर हम क्रय मूल्य लिख दिए क्या? विक्रय मूल्य बराबर हम लाभ लिख दिए क्या? विक्रय मूल्य बराबर विक्रय मूल्य नहीं लिखेंगे तो क्या लिखेंगे हम लोग? ये क्या है? विक्रय मूल्य प्रतिशत के रूप में, और ये है विक्रय मूल्य रुपया के रूप में। 5 वस्तु का विक्रय मूल्य 1 रुपया, ये 1 रुपया में 5 वस्तु, 5 वस्तु का विक्रय मूल्य 1 रुपया, तो एक वस्तु का विक्रय मूल्य क्या 1/5। तो ये विक्रय मूल्य है ना, तो ये भी विक्रय मूल्य और ये भी विक्रय मूल्य, यानी 120% का मान 1/5। तो चाहिए क्या? क्रय मूल्य। क्रय मूल्य यानी हाँ बिल्कुल सही समझ रहे हैं, 100%। क्रय मूल्य का मतलब 100%, 100% का मान निकालिए, आपका आंसर है। आइए इसको कैलकुलेट कर लेते हैं। 120% का मान इतना, तो 1% का मान कितना होगा बटे 120, और 100% का मान क्या होगा गुना 100। 5 से कटेगा 20 बार में और 20 से कटेगा 6, 1/6, 1/6 का मतलब 1 रुपये में 6, 1 रुपये में 6, ये आपका आंसर है। आइए अगले सवाल में आते हैं, और अब जो अगला सवाल होगा उसका, उस सवाल का क्रम जो होगा इसी सवाल से रिलेटेड होगा जैसा अभी तक हम लोग देखे थे। आइए अगला सवाल। अगला सवाल आपका पिछले सवाल में क्या था, इतना रुपया में इतना पीस बेचकर, यानी विक्रय मूल्य दिया हुआ था हमारे पास। और इस सवाल में क्या है, एक फल विक्रेता 3 रुपया में 8 की दर से खरीद कर, यानी क्या दिया हुआ है, क्रय मूल्य। पिछले सवाल में विक्रय मूल्य दिया था तो विक्रय मूल्य से चले, यहाँ क्रय मूल्य दिया हुआ है तो क्रय मूल्य से चलना होगा। आइए, आपका क्रय मूल्य का दर क्या है, 8 वस्तु खरीदते हैं 3 रुपया में, एक वस्तु का क्रय मूल्य क्या है 3/8, यही ना आपका क्रय मूल्य का दर है। इसको निकालने के लिए हम लोग को इतना पेन लगाने का ज़रूरत है क्या? नहीं। तो आपका क्रय मूल्य क्या है 3/8, ये बात आप जानते हैं। तो आप इसको ऐसा क्यों नहीं लिख सकते कि अगर 3/8 हमारा क्रय मूल्य है तो हमारा क्रय मूल्य 100% भी तो है। क्रय मूल्य को 100% होना पड़ेगा, क्योंकि कोई भी संख्या अपने आप में 100% होता है। 5 5 का 100%, 10 10 का 100%, तो जो भी क्रय मूल्य होगा वो अपने आप में 100% होगा ना। और हम लोग को अब लाभ लेना है कितने परसेंट का, 60% का। तो हम लोग का विक्रय मूल्य कितना हो जाएगा? 160%। बस यही हमारा आंसर है। 100% का मान इतना तो 160% का मान कितना, यही हमारा आंसर नहीं होगा क्या? होगा। क्यों होगा? क्योंकि क्वेश्चन कहता है बेचना है और लाभ लेना है, कितने का? 60% का। 60% का लाभ लेंगे तो हमारा विक्रय मूल्य 160% नहीं होगा क्या? तो हमारा विक्रय मूल्य 160% होगा और 160% होगा तो उसका वैल्यू क्या होगा वही बताना है। आइए उसका मान निकाल लीजिए, 160%। तो आइए 3/8 गुना क्या, नीचे क्या होगा 100, और ये 160 कहाँ जाएगा ऊपर 160, यानी 20 से कटेगा, 8 से कटेगा 20 बार में, 20 से 5, यानी क्या 3/5, यानी बेचने का दर क्या है 3 रुपया में 5। खरीदने का दर क्या था 3 रुपया में 8, और बेचने का दर 3 रुपया में 5। 3/5 का मतलब 3 रुपया में 5। कैसे बेचेंगे? 3 रुपया में 5। यही आपका आंसर है। आइए अगले सवाल में आते हैं। अगला सवाल है 1 रुपए में 20 की दर से बटन बेचने पर एक व्यक्ति को 4% की हानि होती है। अब सवाल कहता है 20% का लाभ कमाने के लिए 1 रुपए में कितने की दर से बेचना चाहिए, कितना पीस बेचना चाहिए। आइए अभी जो सवाल हम देखे हूबहू वही उसी सवाल की तरह इसको उठा के रख देते हैं। हालांकि आपको लगेगा कि पिछले सवाल से थोड़ा सा भिन्न है, वहाँ तो एक ही कंडीशन था और यहाँ दो कंडीशन है। कोई बात नहीं, आप देखिए इसको। क्वेश्चन कहता है 1 रुपये में 20 की दर से, यानी एक बटन का विक्रय मूल्य कितना, तो आप कहिएगा 1/20। 1 रुपये में 20 यानी 20 पीस का विक्रय मूल्य 1 रुपया, तो एक पीस का कितना 1/20। ये क्या है? SP, विक्रय मूल्य, ये विक्रय मूल्य है। और ये अगर विक्रय मूल्य है तो ये क्या है? ये भी विक्रय मूल्य है। क्यों? क्योंकि इस दर से बेचने से 4% का नुकसान होता है, तो ये 96% में वस्तु बिका होगा कि नहीं बिका होगा? 4% घाटे का क्या मतलब होता है? कोई लाभ नहीं है कोई हानि नहीं है का क्या मतलब है? 100% में वस्तु बिका, जो हमारा क्रय मूल्य है उतना में ही बिका, तब तो कोई लाभ नहीं कोई हानि नहीं। 4% का मतलब मात्र 96% में बिका, तो 96% का मान इतना, तो 100% का मान कितना? अगर ये निकालेंगे तो क्रय मूल्य निकलेगा। क्या आपके सवाल में क्रय मूल्य पूछ रहा है? नहीं, आपका सवाल कह रहा है 20% लाभ पर बेचेंगे, तो आपको 100% नहीं निकालना है, क्योंकि क्रय मूल्य नहीं पूछ रहा है। कह रहा है बेचना है लेकिन 20% लाभ के साथ, तो आपका विक्रय मूल्य इतना हो जाएगा 120%। 120% का मान दीजिए, सब कुछ निकल जाएगा। 96% का मान अगर ये हो सकता है तो 120% का मान क्या हो सकता है, जरा सा मान तो निकालिए पहले। आइए, मान होगा 1/20 गुना क्या 96, और यहाँ गुना क्या होगा 120। अब आइए इसी को हम लोग कैलकुलेट करते हैं। 16 यानी 1/16, और 1/16 का मतलब बिल्कुल सही 1 रुपये में 16, 1 रुपये में 16। आप देखिए तो पिछले सवाल को अगर जोड़ देते हैं तो लगता है क्या कि वही सवाल है। अगर पिछले सवाल में आप क्या पढ़े थे, पिछले सवाल में पढ़े थे 120% का मान इतना, तो यहाँ भी तो आप वही पढ़े हैं। यहाँ एक कंडीशन और जोड़ दिया है कि बेचना है लेकिन क्या 20% लाभ पर। पिछले सवाल में मात्र आप क्रय मूल्य निकाले थे, यहाँ विक्रय मूल्य निकाले वो भी लाभ पर। कोई दिक्कत नहीं, जब 96% का मान जान सकते हैं और उससे 100% का मान जान सकते हैं तो 150% का भी मान जान सकते हैं, 120% का भी मान जान सकते हैं। कुछ नहीं किए हैं आप। देखिए ये विक्रय मूल्य है और ये विक्रय मूल्य है, ये लिखना सीख गए, काम खत्म। आइए अगले सवाल में आते हैं। आइए अगला सवाल, फिर अगले सवाल में थोड़ा सा नया कंडीशन। 140 रुपए में 80 वस्तु बेचने पर 30% की हानि होती है, ठीक है। 104 रुपए में कितने वस्तु बेची जाए कि 30% का लाभ हो, ये ना। आइए कोई बात नहीं, 80 वस्तु, इस वस्तु को रहने देते हैं हम लोग, इस वस्तु से हम लोग को कोई लेना देना नहीं है फिलहाल, बाद में इसका यूज लेंगे। अभी सिर्फ आप ये देखिए 140 रुपए में बेचने से 30% की हानि होती है। 140 रुपए में बेचने से 30% की हानि होती है, यानी 140 रुपया जो है वो 70% के बराबर है, है ना। वही तो समझ रहे हैं अभी तक हम लोग। 140 रुपया में बेचते हैं तो 140 क्या है, विक्रय मूल्य। 140 क्या है, विक्रय मूल्य। और बेचने से 30% का नुकसान होता है तो ये 70% क्या है, ये भी विक्रय मूल्य। क्योंकि क्रय मूल्य क्या होगा 100%, हानि क्या 30%, तो विक्रय मूल्य क्या 70%। मतलब जो काम अभी तक किए वही करने जा रहे हैं। 70% का मान 140, तो 130% का मान क्या। अब आपके मन में तुरंत सवाल आएगा कि 100% क्यों नहीं निकाले, 130% क्यों निकाले। 100% भी निकालेंगे तो भी चलेगा। क्वेश्चन मांगता क्या है वो हम लोग नहीं देखेंगे क्या? उसको भी तो देखना होगा क्वेश्चन कहता क्या है। अगर क्रय मूल्य मांगता ना तो 100% ही निकालते, क्रय मूल्य नहीं मांग रहा है। क्वेश्चन कहता है 104 में कितने वस्तु बेची जाए ताकि 30% का लाभ हो। तो 100% निकालेंगे तो क्रय मूल्य निकलेगा, उसमें 30% जोड़ देंगे तो 30% लाभ पर भी क्रय मूल्य निकल जाएगा, तो डायरेक्ट 130 निकाल दें। तो 130% का मान कितना होगा? तो 130% का मान होगा 140/70 गुना क्या 130, इससे दो बार में कटेगा यानी 260। अब पता चल गया क्या, उस वस्तु को जिस वस्तु को आप रखे हैं यहां घेर कर बक्से में, इस वस्तु को जिसको आपने 140 में बेचा उसको 260 में बेचा होता तो 30% हानि के बजाय 30% का लाभ हो जाता। तो अब तो तय हो गया ना विक्रय मूल्य कि इस 80 वस्तु को बेचना जरूरी था कितना में, 260 में। किस लिए? 30% लाभ के लिए। 30% लाभ लेना हो तो 260 में बेचना पड़ेगा और 30% हानि लेना हो तो कितना बेचना होगा, 140 में। तो 140 में तो हम लोग बेच चुके हैं और हम लोग चाह रहे हैं नहीं 30% का लाभ हो, तो आपको कितना बेचना होगा, 260 में। तो 260 में बेचना होगा क्या, यही वस्तु 80। अब क्वेश्चन कहता है 104 रुपया में कितना बेचना होगा। अगर बेचने का दर हमको पता चल गया तो अब कितना भी वस्तु बेचना हो बेच देंगे हम लोग। आइए बेच देते हैं। क्योंकि 260 रुपया में बेचना जरूरी है क्या 80, तो 104 रुपया में बेचना जरूरी है क्या, कितना वस्तु बेचना निकल गया, क्योंकि बेचने का दर तो हमको ऊपर से मिल गया ना। 80 वस्तु बेचना जरूरी है कितना में, 260 में, तब लाभ का कंडीशन फुलफिल होगा। तो 260 में बेचना जरूरी है क्या 80, तो 104 में बेचना जरूरी है क्या, बस एक ही नियम, 80/260 गुना 104, बस इसी को हम लोग काटते हैं। 1 0 1 0 13 से दो बार में और 13 से 8 बार में, फिर इसको काट लेते हैं 4 बार में, 8 चौक 32। कहने का मतलब आप 80 वस्तु बेच रहे थे ना, 32 वस्तु बेचते ना, तो 30% नुकसान के जगह 30% लाभ होता। देखिए यहां आप क्या किए, सबसे पहला स्टेप ये लिखना सीखिए कि एक बार हम लोग दोहरा रहे हैं, 140 क्या है आपका विक्रय मूल्य, ये भी विक्रय मूल्य है और ये भी विक्रय मूल्य है। ये 140 जो है एग्जैक्ट है, ये रुपया है और ये परसेंटेज के रूप में है। ये जो विक्रय मूल्य है प्रतिशत के रूप में है और ये विक्रय मूल्य का मान है। तो 70% का मान 140 है, तो 130% का मान क्या होगा? अब 130 क्यों निकाले? ऐसा नहीं कि हम निकाल दिए तो आप भी निकाल दीजिए, हम 150 निकालें, हम क्यों निकाले ये सवाल उठता है, क्योंकि जब हम ये समझेंगे कि ऐसा क्यों हुआ तो आपका भी पेन चलेगा। 130 क्यों निकाले? क्योंकि आगे चलकर क्वेश्चन कहता है अभी तो हमको 30% का नुकसान होता है और बाद में हमको 30% का लाभ लेना है, तो 130% का मान निकालेंगे तब तो 30% का लाभ होगा। 100% तो क्रय मूल्य होता है। तो 130% का मान कितना? 260। यानी पता चल गया कि 260 में अगर बेचे होते तो 30% नुकसान के बजाय 30% का लाभ होता। कब? 260 में बिकने पर। क्या? 80 वस्तु। तो 260 में बेचना पड़ेगा क्या? 80 वस्तु। तो 104 में बेचना पड़ेगा क्या? वही तो किए हैं। 204 में 80, तो 260 में 80, 104 में क्या? बस एक ही नियम, यही आपका आंसर है। आइए अगले सवाल में आते हैं। आइए अगला सवाल आपका, 5 रुपए में 9 वस्तु खरीदकर 100 वस्तु कितने में बेचा जाए ताकि 8% का लाभ हो। देखिए समझने में दिक्कत कब होता है? जब आप रुपया भी देखने लगते हैं, वस्तु भी देखने लगते हैं। लाभ एक जगह से चलिए, आप देखिए आप खरीद क्या रहे हैं, 5 रुपया में 9 वस्तु है ना। आप इस वस्तु को रहने दीजिए, इसको रहने दीजिए, आप सिर्फ इसको देखिए। आपका क्रय मूल्य क्या है? 5 रुपया। और बाद में बोला क्या है कि आपको लाभ लेना है, कितने का? 8% का। तो अभी हम 5 रुपया में ये मार्कर खरीद के लाए, कितने में? 5 रुपये में, और हमको बेचना है 8% लाभ लेकर, तो 5 रुपया का 8% हम निकाल लें और वो जोड़ दें, उतना में बेच दें, तो क्या 8% का लाभ नहीं होगा? होगा। तो हम 5 रुपया में क्या खरीद के लाए हैं वो इस बक्से में बंद है, उसमें 9 वस्तु है कि 9 लाख वस्तु है हम नहीं जानते हैं। ये बक्सा ही खरीद के लाए हैं 5 रुपया में और हमको बेचना है लाभ लेकर, कितना लाभ लेकर? तो 8%, तो 5 का 8% नहीं निकाल पाएंगे, निकाल पाएंगे। तो हमारा विक्रय मूल्य ये होगा, हमारा विक्रय मूल्य जिसका क्रय मूल्य 5 रुपया दिया हुआ है उसका विक्रय मूल्य हो जाएगा 5 का 108% या 8% निकाल के आप जोड़ दीजिए।
आप ऐसे समझिए, आपका क्रय मूल्य ये हुआ क्या? क्रय मूल्य सिर्फ रुपया के रूप में, वस्तु आपको देखने नहीं, वस्तु बंद है बक्सा में। ये बक्सा उठा के लाए कितने में? 5 रुपए में। अब लाभ ले रहे हैं आप कितना? आप लाभ ले रहे हैं 5 का 8%, 5 का 8% यानी 40 पैसा। अब 5 रुपया क्रय मूल्य है, 40 पैसा लाभ है, विक्रय मूल्य कितना होगा? 5 रुपया 40 पैसा। तो विक्रय मूल्य लिख लीजिए आप, विक्रय मूल्य 5 रुपया 40 पैसा। अब सवाल में कुछ बचा ही नहीं है। अब क्यों बचा नहीं है? विक्रय मूल्य हमारे पास है और इस बक्से को खोल देते हैं। बक्सा में क्या है? 9 वस्तु, यानी आप कहिएगा कि 9 वस्तु का विक्रय मूल्य 5 रुपया 40 पैसा, तो 100 वस्तु का विक्रय मूल्य वही तो पूछ रहा है ना। क्वेश्चन क्या पूछ रहा है? 100 वस्तु कितने में बेचा जाए कि 8% का लाभ हो। तो 8% लाभ तो इसमें इंक्लूड कर दिया ना, जो दर है बेचने का उसमें 8% लाभ आ गया है, शामिल हो गया 8%। 5 रुपया क्या था क्रय मूल्य, उसमें लाभ नहीं था। 5 रुपया 40 पैसा क्या है विक्रय मूल्य, उसमें लाभ भी है। तो विक्रय मूल्य हमारा 5 रुपया 40 पैसा है और वस्तु कितना है? 9। तो हम लोग ऐसे लिखेंगे कि 9 वस्तु का विक्रय मूल्य 5 रुपया 40 पैसा। हम लोग एक एक नियम में क्या सीखे हैं, जो चाहिए उसको बाद में लिखते हैं। तो हमको मूल्य चाहिए ना, 100 वस्तु का विक्रय मूल्य चाहिए, तो विक्रय मूल्य को बाद में लिखेंगे। हम लोग लिखेंगे 9 वस्तु का विक्रय मूल्य 5 रुपया 40 पैसा, इसलिए 100 वस्तु का विक्रय मूल्य। यही आपका आंसर है। देखिए 5.40 गुना 100, दशमलव हटा लेते हैं, 9 छक यानी 60। ये आपका आंसर है। हम लोग लाभ हानि से रिलेटेड बहुत सवाल देख चुके हैं। इस तरह के सवाल में अगर कोई दिक्कत है तो उस सवाल को आप टेलीग्राम चैनल के माध्यम से भेजिए, और लाभ हानि हम अभी आगे भी बताएंगे, जिससे रिलेटेड भी अगर कोई क्वेश्चन हो तो आप भेजेंगे। फिलहाल जो क्वेश्चन हो चुका है उससे रिलेटेड जो सवाल आपको दिक्कत दे रहा है उस सवाल को आप भेजिए। हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।